Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं CBSE बोर्ड को देखेंगे, ICSE बोर्ड के विषय में जानेंगे, साथ ही हम State Board के विषय में भी जानेंगे कि सब में क्या डिफरेंसेस होते हैं, क्या अंतर है और क्या समानताएँ होती हैं। और सबसे ज़्यादा हम ये देखेंगे N C E R T N C E R T के बुक के विषय में आप सभी लोग जानते होंगे। NCERT के लिए आप सभी को बोला जाता है कि अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको NCERT को फॉलो करना चाहिए, आपको उसकी बुक को ज़रूर पढ़ना चाहिए और NCERT आपकी तैयार होनी चाहिए। तो उसको भी समझेंगे कि NCERT है क्या। हम इसमें ये भी देखेंगे कि NCERT है क्या, NCERT का को डेवलप कब किया गया, कब ये बना, इसका गठन कैसे हुआ है, इन सारी चीज़ों को जानेंगे और NCERT और क्या काम करती है इस विषय में भी हम जानेंगे। और NCERT की जो बुक होती है उसको इतनी ऑथेंटिक क्यों मानते हैं, इस चीज़ पर भी चर्चा करेंगे। और आप सभी लोगों को ये बुक पढ़नी भी क्यों चाहिए ये भी जानेंगे, क्योंकि आज नहीं कल आपको आने वाले टाइम में यदि कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, साथ ही यदि आपको एग्ज़ाम ना भी देना हो, यदि आपको नॉलेज गेन करना है, तो भी ये सारी बुक जो होती है बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो है परीक्षा की दृष्टि से भी और जानकारी के लिए भी। तो चलिए हम एक एक करके सबको स्टार्ट करते हैं ताकि आपको जो भी सब में डिफरेंसेस ना भी पता हो तो वो इसके बारे में आपको सारी चीज़ों की जानकारी हो जाए। आइए सबसे पहले हम जानते हैं केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को। आप सबको पता होगा, अगर आप हर जिस स्टेट के होंगे, यदि आप इस वीडियो को अभी सुन रहे होंगे, अगर आप जैसे यूपी के हैं तो आप यूपी बोर्ड देखते हैं तो वो आपकी State Board होती है, ठीक है। अगर आप एमपी के होंगे, मध्य प्रदेश में रहने वाले हैं, अगर आप वहाँ के बोर्ड के होंगे तो आपको मध्य प्रदेश बोर्ड होता है, आपका एमपी बोर्ड है, ठीक। इस प्रकार से अलग-अलग होते हैं। तो फिलहाल हम देखने वाले हैं पहले CBSE को। CBSE जो होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है, तो central board of secondary education होता है, CBSE को कहते हैं central board of secondary education. और ये स्क्रीन पे आप उसका लोगो देख पा रहे होंगे कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, ठीक है, भारत। तो इस तरीके का इसका लोगो होता है। आइए अब इसके विषय में कुछ जानकारी लेते हैं। देखिए, सबसे पहले जो है भारत सरकार ने board of high school and intermediate education Rajputana नाम के एक सहकारी बोर्ड का गठन किया था। CBSE से पहले की ये बात है कि जब भारत सरकार ने board of high school and intermediate education जो है राजपुताना नाम के एक सहकारी बोर्ड का गठन किया था। शुरुआत में यह बोर्ड जो है सिर्फ अजमेर और मेरवाड़ा, ग्वालियर और मध्य भारत के क्षेत्रों में ही कवर करता था, मतलब सिर्फ इतने ही एरिया में था। और जो है कि उस समय यह बोर्ड सिर्फ अजमेर, विंध्य प्रदेश और भोपाल तक ही सीमित था। आज़ादी के बाद उन्नीस सौ बावन में केंद्र सरकार ने इस बोर्ड का नाम बदल दिया और जब उन्नीस में इस चीज़ को बदला गया। उन्नीस सौ सैंतालीस में 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ था, उसके बाद 1952 में जो है केंद्र सरकार ने इसी बोर्ड का नाम बदल दिया और उस बोर्ड का नाम क्या कर दिया था, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, जो अभी आप वर्तमान स्वरूप देखते हैं केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी CBSE का। अभी आपको ये बात पता चली होगी कि पहले जो था केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को पहले किस नाम से जानते थे और ये कहाँ तक सीमित था। ठीक है, ये पहले कोई सहकारी बोर्ड का गठन किया गया था राजपूताना नाम से। ठीक है, बाद में आज़ादी से पहले फिर 1952 में ही इसे चेंज कर दिया गया इसका नाम, और इसको चूँकि सरकार द्वारा, भारत सरकार द्वारा इसे चेंज किया गया है और ये जो है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड इसका नाम रख दिया गया है। देखिए जो सेंट्रल है, सेंट्रल का मतलब ही है केंद्रीय, तो इस वजह से ये केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है। अब हम यहाँ जानेंगे पहले स्टेट जो बोर्ड होते हैं उसके विषय में, फिर दोनों के अंतर को समझेंगे। अब हम यहाँ पे देखेंगे State Board या इसे राज्य बोर्ड भी आप कह सकते हैं। तो State Board या राज्य बोर्ड जो होता है वो राज्य सरकार में आता है। अभी आपने जो CBSE देखा, चूँकि सेंट्रल का है, केंद्रीय है, तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में होता है। State Board जो है राजकीय स्तर की स्कूलों में सिलेबस और नीतियों को निर्धारित करता है, जबकि जो CBSE होता है, CBSE को अगर आप देखेंगे तो उसका जो सिलेबस है सब कुछ है, हर जगह एक समान होता है, क्योंकि वो सेंट्रल की चीज़ें हैं, केंद्रीय है, इस वजह से हर जगह समान था। लेकिन हम स्टेट गवर्नमेंट की बात करें तो यदि आप यूपी बोर्ड में पढ़ रहे हैं, मतलब उत्तर प्रदेश में रह रहे हैं, आप उत्तर प्रदेश बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हैं, यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ दे रहे हैं, तो आपके सिलेबस और एमपी बोर्ड में अगर आप जाएंगे तो आपको सिलेबस में अंतर समझ में आएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे जो होता है स्टेट चेंज हो जाता है और State Board जो होता है, राज्य बोर्ड, वो वहाँ की गवर्नमेंट के अंडर में काम करती है, इस वजह से। लेकिन सेंट्रल तो एक ही है, तो इसी वजह से CBSE के सिलेबस सेम जगह होते हैं, हर जगह एक समान होते हैं। तो CBSE में बेनिफिट्स क्या होते हैं, अगर CBSE से अगर आपने पढ़ाई कर रहे हैं तो अगर सपोज़ करिए कि ऐसे कैंडिडेट, ऐसे स्टूडेंट जिनके पेरेंट्स जॉब पर्पज़ से हैं और कहीं उनका ट्रांसफ़र भी होता है अगर CBSE, तो उनके सिलेबस में उनकी पढ़ाई पे कोई फ़र्क नहीं आता है। लेकिन यही अगर State Board से अगर कोई बच्चा पढ़ रहा है तो अगर उसने इसने स्टेट चेंज किया, अगर उसके पेरेंट्स की ट्रांसफ़र मान लो किसी अदर स्टेट में हो गए, तो आप अगर उस स्टेट के गवर्नमेंट से पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको सिलेबस में भी अंतर आता है और पढ़ने में भी जो है सहूलियत नहीं होती है, आपको थोड़ा सा टफ हो जाती है चीज़ें। ठीक है। और जो राज्य बोर्ड होते हैं इसके अंदर जो होता है हर राज्य के जो है अलग-अलग सिलेबस होते हैं, वो अपने अकॉर्डिंग सिलेबस रखते हैं। आपके लिए जानकारी के लिए बता दूं कि जो CBSE होती है वो NCERT की बुक्स को फॉलो करते हैं। ठीक है, वहाँ पर भी कुछ प्राइवेट भी बुकें होती हैं, लेकिन NCERT को वो पूरा फॉलो करते हैं कि। और ये भी है कि अगर राज्य सरकारें भी चाहें तो वो अपने यहाँ पर भी NCERT की बुक को फॉलो कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि वो नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी उनके सभी सिलेबस में आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा।
जितने स्टेट होंगे, जितने बोर्ड होंगे, सबके सिलेबस अलग होते हैं और सबके एग्ज़ाम कराने का पैटर्न, एग्ज़ाम का मंथ कब क्या होना है, वो सारी शेड्यूलिंग वहाँ की गवर्नमेंट के अंडर में होता है। इस वजह से हर जगह पे चेंज आपको देखने को मिलता है। तो राज्य बोर्ड की जो शिक्षा है वो अलग अलग नियमों पर जो है कराई जाती है। राज्य बोर्ड उन लोगों के लिए अच्छी होती है जो समान राज्य में अपने पूरे शिक्षा को लेना चाहते हैं। जैसे अगर आप यूपी के हैं, सिर्फ आप यूपी में ही रहना चाहते हैं या यूपी में ही पढ़ना चाह रहे हैं अगर, तो आपके लिए बेहतर है। ऐसा नहीं है कि आप CBSE से पढ़ेंगे तो अच्छा नहीं है, वो भी बेहतर है। देखिए, हर एक माध्यम जो होता है अपने आप में यूनिक है, करने वाला होना चाहिए यूनिक, तो आपके लिए सब कुछ ठीक है। और थोड़ी सी प्रॉब्लम कहाँ आती है, जब आप स्टेट को चेंज करते हैं तो आपको वहाँ पे सिलेबस में देखने को मिलता है अंतर। उसके बाद एक फ़ायदा ये भी होता है कि जो लोग जो है राज्य, यहाँ पे राजीव लिखा है, ये मिस्टेक है, ये गलत होगा, ठीक है। राज्य बोर्ड के जो सिलेबस होते हैं वो क्षेत्रीय भाषा में, रीजनल लैंग्वेज में भी आपको देखने को मिलते हैं। जैसे आप अभी तमिल में चले जाइए, ठीक है, केरला साइड जाएंगे तो वहाँ के जो बोर्ड होंगे आपको वहाँ की भाषाओं में बुक भी देखने को मिलती है, ठीक है, वहाँ पे ये फ़ायदा होता है। लेकिन अगर आप CBSE से पढ़ रहे हैं तो हर जगह सिलेबस सेम होता है, आपको उसमें कुछ अलग नहीं देखने को, रीजनल लैंग्वेज आपको देखने को नहीं मिलते हैं। और उसमें भाषा, संस्कृति और राज्य स्तर के विषयों पर निर्धारित करे जाते हैं, ठीक है। और यह बोर्ड जो होता है, जिस भाषा का प्रयोग करा जो है कराया जाता है, उस ठीक उसी तरह स्कूल में वह अंग्रेजी की क्षेत्रीय भाषा पर निर्भर करता है। तो देखिए, जो आपके बोर्ड होते हैं, State Board, State Board के कैंडिडेट को ऐसा नहीं है कि उनको इंग्लिश पढ़ना नहीं होता है, उनके उन्हें एक एज अ सब्जेक्ट इंग्लिश पढ़ने होते हैं, साथ में जो और अदर सब्जेक्ट होते हैं उनको ज़रूरी नहीं है कि आपको इंग्लिश माध्यम से वो चीज़ें मिले, वो आपको जहाँ की लैंग्वेज होती है रीजनल, जैसे गुजराती है, तमिल है, तो उस हिसाब से वो बुक आपको अवेलेबल हो जाती है पढ़ने के लिए State Board में। लेकिन जो अगर आप CBSE से हैं तो वहाँ पर ऐसी चीज़ें नहीं हैं, तो वहाँ इंग्लिश चूँकि कॉमन है और ये थोड़ा सा फ़ायदा होता है। यदि आप सपोज़ करिए यूपी बोर्ड से अगर किसी ने पढ़ाई की, उत्तर प्रदेश बोर्ड से कर रहे हैं, तो एज अ कैंडिडेट उन्हें क्या होता है कि उन्हें इंग्लिश भी पढ़ना है, हिंदी भी पढ़नी है, संस्कृत भी पढ़नी है, सभी चीज़ें पढ़नी है, तो उनकी जो नॉलेज होती है इन सब में ठीक होती है। अगर कैंडिडेट सही है तो उन लोगों को इंग्लिश की भी जानकारी होती है, हिंदी इंग्लिश सबकी। तो आगे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की बात करें तो देखिए बहुत सारी बुक्स ऐसी होती है कि आपको हिंदी मीडियम की बहुत बेहतर मिलती है, कुछ ऐसे कंटेंट्स होते हैं जो इंग्लिश मीडियम में अच्छे होते हैं। तो आप अगर आपको अदर स्टेट की बात ना करके अगर इंग्लिश और हिंदी में सिर्फ फ़र्क किया जाए तो अगर आपकी लैंग्वेज थोड़ी ठीक है तो आपके लिए कोई भी जो मीडियम में आप पढ़ाई कर रहे हैं कोई भी मैटर नहीं करता है, ठीक। लेकिन आपकी दोनों लैंग्वेजेस ठीक होनी चाहिए। आइए आगे देखते हैं।
आइए यहाँ पे हम देखते हैं CBSE और State Board में मुख्य अंतर क्या होते हैं। देखिए जो CBSE बोर्ड होते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि भारत में एक सिलेबस के अनुसार ये कार्य करता है, परंतु राज्य बोर्ड जो होते हैं, State Board के अनुसार बनाए जाते हैं, वो उसी सिलेबस पर काम करते हैं, मतलब State Board के अनुसार वो सिलेबस। और ख़ास बात इसमें ये भी होती है कि जो CBSE बोर्ड होते हैं अपने सिलेबस में बदलाव करते रहते हैं, तो ये बहुत ही ज़रूरी है आज के टाइम को देखते हुए। CBSE जो अपने पैटर्न को चेंज करते रहते हैं लगातार लगातार जो डिमांडिंग होती है उसके अनुसार सिलेबस बदलता है, जबकि जो State Board होते हैं उनके सिलेबस में बदलाव होता है, लेकिन वो रेगुलर रूप में नहीं होता और ये बहुत दिनों बाद भी हो सकता है, नहीं भी तो कम बदलाव हो देखने को मिलता है, ठीक है। और जो आपके CBSE बोर्ड होते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर अदर राज्य में आप जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो ये सारी चीज़ें आपके लिए बेनिफिट होती हैं अगर आप CBSE बोर्ड से करते हो, क्योंकि सिलेबस सेम है। अगर आप CBSE बोर्ड से टेंथ का जहाँ से पढ़ाई कर रहे हैं, आप सपोज़ करिए स्टेट बदल के कहीं और गए, फिर भी आप CBSE से ही हैं, तो आपको दोनों चीज़ें फ़ायदा करेंगे। और CBSE बोर्ड के जो स्कूल अधिकतर जो होते हैं अंग्रेजी सिलेबस होते हैं, लेकिन इसमें क्या होता है, राज्य बोर्ड अंग्रेजी और अपने क्षेत्रीय भाषा के अनुसार सिलेबस को रखते हैं, तो अंग्रेजी में भी रखते हैं और State Board की बात है, और जो है वहाँ के रीजनल लैंग्वेज में भी चीज़ें होती हैं। और CBSE की बात करें तो CBSE जो होता है NCERT को फॉलो करते हैं, NCERT की बुक्स को प्रीफर करते हैं। और जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं अधिकतर कैंडिडेट जो होता है पहले NCERT को ही प्रीफर करते हैं, क्योंकि उसकी जो चीज़ें होती हैं, जो मैटर होता है वो बहुत ही ऑथेंटिक माना जाता है। आइए अब सबसे पहले हम ये जान लेते हैं यहाँ पर NCERT के विषय में। देखिए NCERT की बात करें तो NCERT बोर्ड की जो स्थापना थी भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय के द्वारा किया गया था 27 जुलाई सन उन्नीस सौ इकसठ नाइनटीन सिक्सटी वन में जो होता है NCERT का स्थापना की गई थी। लेकिन जो है संपूर्ण रूप से या कंप्लीट आप कह सकते हैं कि 1 सितंबर 1961 को जो है इसमें सारे कार्य जो है इसको शुरू किया गया था NCERT को। तो मेन आपको ये एग्जैक्ट याद रखना है कि NCERT को कब डेवलप किया गया। ये आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी प्रश्न बनता है कि NCERT जो बोर्ड है ये एक प्रकार की बोर्ड ही है, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1961 में हुई थी। NCERT का मतलब अगर जानना चाहें आप फुल नेम क्या होता है तो NCERT को ही कहते हैं National Council of Educational Research and Training होता है। और जो एजुकेशन सिस्टम के रेगुलेशन का कार्य जो होता है NCERT ही करता है। बीएड के रेगुलेशन जो होते हैं, ठीक है, और शिक्षा पात्रता परीक्षाएं होती हैं कुछ, उन सब के लिए कुछ बुक्स की भी जो भी डिमांड होती है NCERT द्वारा भी की जाती है। देखिए जो NCERT की बुक होती है वो भारत सरकार की एक ऐसी संस्था है जो कि शैक्षिक क्षेत्रों में योगदान करती है और यह संगठन भारत के सभी राज्यों के कक्षा एक से बारह तक के सभी पुस्तकों को प्रकाशित करता है और समय-समय पर पाठ्यक्रम को प्रभावी बनाने के लिए भी इसमें बदलाव करता रहता है। तो देखिए जो NCERT की बुक होती है कक्षा एक से बारह तक, मतलब फ़र्स्ट क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास तक के लिए NCERT की बुक्स आती है। एक बात और आपको बता दूँ कि यदि आपको ये कन्फ्यूज़न है कि जो NCERT की बुक होती है, वो सिर्फ़ इंग्लिश मीडियम में आती है तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो इंग्लिश मीडियम की बुक होती है, सेम उसी का कंटेंट आपको हिंदी में भी अवेलेबल है। जितने भी कैंडिडेट कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देते हैं, अगर आप किसी State Board से सपोज़ करिए आपने हिंदी पढ़ रखी है, आपकी हिंदी बेहतर है तो आप हिंदी की बुक लीजिए, उसमें कोई खासा अंतर नहीं होता है। अगर आप CBSE बोर्ड के हैं तो आप CBSE बोर्ड की NCERT फॉलो कर सकते हैं। और NCERT में क्या होती है, चीज़ें आपको एग्ज़ाम्पल उसमें इतनी अच्छे से एक्सप्लेन होता है कि आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आती हैं। और जितनी भी परीक्षाएँ होती हैं, जैसे आप यूपी पीसीएस की परीक्षा दीजिए, अदर स्टेट की पीसीएस परीक्षाएँ दीजिए या यूपीएससी की परीक्षाएँ दीजिए, तो वहाँ के जो मैटर होते हैं, कोई भी चीज़ें होती हैं, आपको एग्जैक्ट NCERT की कॉपी देखने को मिलती है। तो इसी वजह से NCERT बहुत ही बेहतर बुक होती है आगे की आपको तैयारी को देखते हुए। तो इसलिए NCERT कोशिश करनी चाहिए कि आप NCERT को ही फॉलो करिए। तो उम्मीद है आपको ये कन्फ्यूज़न दूर हो गई होगी NCERT को लेके। बहुत सारे कैंडिडेट के डाउट होते हैं कि जो NCERT की सारी किताबें होती है, बुक्स होती है, वो सिर्फ इंग्लिश मीडियम में, ऐसा कुछ नहीं है। जितनी बुक्स होती है आपकी, चाहे आपकी एसएसटी की बुक होती है, साइंस की बुक होती है, आपकी हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है और पॉलिटी है, ये सभी बुकें आपको हिंदी में भी अवेलेबल है मार्केट में। अगर आप NCERT की बुक नहीं परचेज़ कर सकते हैं तो आपके लिए ये भी फ़ायदा है। अब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इतने ज़्यादा अवेलेबल है, आप फ्री में हर एक सब्जेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं और हर एक चीज़ की चीज़ें अपने कंप्यूटर सिस्टम पे, लैपटॉप पे, मोबाइल फ़ोन पे डाउनलोड करके चीज़ों को पढ़ सकते हैं। अब बस पढ़ना है आपको और माध्यम तो बहुत सारे हैं, अगर आप चाहें तो आप फ्री में भी पढ़ सकते हैं। देखिए, और NCERT जो है मुख्य रूप से जो है केंद्र सरकार व राज्य सरकारों को स्कूली शिक्षा से जुड़े जो सलाह सुझाव देता है, जिससे देश की शिक्षा व्यवस्था को और भी रुचिकर व प्रभावी प्रभावशाली बनाया जा सके। तो जितने भी शिक्षा से जुड़े कुछ मुद्दे होते हैं, कुछ सुझाव होते हैं, वो NCERT बोर्ड के द्वारा दिया जाता है। अभी हम पढ़ रहे हैं जब से कि NCERT, आपने पढ़ा कि NCERT को डेवलप कब किया गया था, पर ये NCERT का जो गठन हुआ था, जब NCERT को बनाया गया उससे पहले सात ऐसे शिक्षा से रिलेटेड ही संगठन थे जिनको मिलाकर बाद में NCERT को डेवलप किया गया। तो हम पहले उन सातों को देखते हैं कि पहले कौन-कौन से थे जिनको एक करके NCERT को डेवलप किया गया। ये आपके लिए जानना ज़रूरी है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि NCERT जब आपका 1961 में डेवलप हुआ, लेकिन उससे पहले सात ऐसे थे एजुकेशन मतलब संगठन जो कि उसको मिलाकर ही NCERT डेवलप किया, जिसमें से पहला आपका है क्या, National Institute of Basic Education, दूसरा है आपका National Institute of Audio Visual Education, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कि National Fundamental Education Centre, next है सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन, अगला है आपका Central Bureau of Text Book Research और नेक्स्ट है आपका Central Bureau of Educational and Vocational Guidance और नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट आप नेक्स्ट आपका दिया हुआ है Directorate of Extension Programmes of Secondary Education. तो अभी आपने जितने भी यहाँ पे ये देखे हुए हैं बोर्ड एजुकेशन से रिलेटेड, इन सभी सात है ऐसे, इन सभी को मिलाकर ही NCERT को डेवलप किया गया था। उम्मीद है अभी आपको CBSE बोर्ड क्या है, कब बना था, उसका माध्यम देखिए। CBSE में आपको एक चीज़ और मिलती है, CBSE में आपको लैंग्वेज हिंदी भी आपको पढ़ने को कुछ बुक्स आपको मिल जाएगी, लेकिन जो ICSE बोर्ड होती है उसमें नहीं मिलता है, ठीक है। अब हम ICSE बोर्ड को देखने चलते हैं तो वहाँ पर आपको चीज़ें समझ में आएंगी कि जो आपको यूपी बोर्ड जो होता है, आपका State Board होता है, उसे तो आप अच्छे से समझ लिए होंगे, CBSE भी समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं ICSE बोर्ड की। तो ICSE और CBSE में क्या आपको मेन डिफरेंस देखने को मिलता है, इसको हम समझते हैं। देखिए, अगर हम बात करें करते हैं ICSE बोर्ड की, तो इसे कहते हैं Indian Certificate of Secondary Education, Indian Certificate of Secondary Education. और यह जो है एक प्राइवेट शैक्षणिक बोर्ड है, जबकि CBSE ऐसा नहीं है। इसके अंतर्गत होने वाली जो परीक्षाएं होती हैं Council of the Indian India Education Certificate के द्वारा होती हैं, ठीक है। एग्जामिनेशन जो होते हैं इसके दसवीं और बारहवीं की, मतलब टेंथ एंड ट्वेल्थ के लिए आयोजित कराती है। और जो इसके डेवलप की बात करें तो इसका हुआ था 1986 में नई शिक्षा प्रणाली के अनुसार भारत में इनकी परीक्षाएं अंग्रेजी माध्यम में आयोजित कराई जाती हैं। देखिए, ICSE बोर्ड की बात करें और CBSE बोर्ड की बात करें, CBSE बोर्ड की जैसे मैंने आपको बताया कि वो NCERT की बुक को फॉलो करते हैं, तो NCERT बुक आपको हिंदी में भी अवेलेबल होती है। यदि आप चाहें तो आप, आपका माध्यम इंग्लिश मीडियम है, लेकिन आप समझने के लिए अगर आपको जानना है, अगर आपको प्रॉब्लम्स है तो आप हिंदी की भी बुक को पढ़ सकते हैं, सब समझ सकते हैं। लेकिन ICSE बोर्ड में आपको ऐसे कोई ऑप्शन नहीं मिलते। ICSE बोर्ड प्योर आपका टोटल क्या होता है, इंग्लिश मीडियम में ही उसकी अवेलेबल नहीं होती है बुक, आपको ना ही रीजनल लैंग्वेज में मिलती है और ना ही आपको हिंदी मीडियम में देखने को मिलती है। तो इसमें क्या होता है कि आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है अदर किसी स्टेट में अगर आप बाद में चेंज करना चाहें अपना मीडियम या कुछ और, तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम आती है CBSE और State Board के कैंडिडेट के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो। और दूसरी बात है कि ICSE बोर्ड के जो भी कैंडिडेट होते हैं, स्टूडेंट होते हैं, उनको फॉरेन में जाके या यूरोपीय कंट्री हैं वहाँ जाके अगर स्टडी करनी है, जॉब्स करनी है, तो उनके लिए बहुत ही बेनिफिट होता है इससे, ठीक है। देखिए, जो इसकी शिक्षा प्रणाली है CBSE और दूसरे राज्य बोर्ड से जो है बिल्कुल अलग है। ICSE बोर्ड जो है मूल भारत का नहीं है, ठीक है। कैम्ब्रिज से इसका है पूरा रेगुलेशन वहीं से होता है कैम्ब्रिज से, और इसलिए यह CBSE से बहुत ही अलग है। ICSE बोर्ड जो है भारत में सामान्य स्कूल शिक्षण को अंग्रेजी माध्यम द्वारा करने के लिए बढ़ावा देता है। और आपको CBSE बोर्ड की अगर देखा जाए, पूरे इंडिया की बात करें, CBSE बोर्ड या State Board, State Board तो आपको हर जगह प्रत्येक राज्य में अपने मिलते हैं, वो तो आपको पता ही है। और अगर हम बात करें CBSE, CBSE बोर्ड्स के स्कूल आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे ICSE की बोर्ड की अपेक्षा।
अगर हम देखें ICSE बोर्ड की स्थापना की बात करें, कब इसे डेवलप किया गया था तो 1958 में इसे डेवलप किया गया था। किसे? तो ICSE बोर्ड को। लेकिन आपने देखा होगा कि जो आपकी CBSE थी तो CBSE बोर्ड की स्थापना तो हुई तो पहले थी, लेकिन अलग नाम से थी। बाद में उसे आज़ादी के बाद मतलब 1947 के बाद उसे 1952 में चेंज करा गया था। तो 52 पहले आपकी CBSE ही थी। फिर जो आपकी ICSE की स्थापना हुई मतलब उसका डेवलप हुआ, कब हुआ था ये? तो 1958 में हुआ था। ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी द्वारा भारत में एक परीक्षा आयोजित कराने और उसका जो है प्रशासन करने के लिए हुई थी। सबसे पहले इसका काम यही था कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी द्वारा ये हुआ था, लेकिन भारत में परीक्षा आयोजित कराने के लिए इसका जो है प्रशासन कराने के लिए ये डेवलप हुआ था। फिर 1967 में यह जो है सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंतर्गत दर्ज किया गया और ICSE शिक्षा नीति जो है 1986 की सिफारिशों के अनुसार इसे बनाया गया। जो विद्यालय इस बोर्ड से संबंधित होते हैं वह इस बोर्ड के द्वारा बनाए गए पाठ्यक्रम का अनुसरण करते हैं। भारत में इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। आपको पता ही होगा कि इसका मुख्यालय कहाँ है, न्यू दिल्ली में है। ठीक है, अगर कुछ और इसमें अंतर समझना चाहें तो CBSE में आपको हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम का विकल्प मिलता है और ICSE में केवल अंग्रेजी माध्यम होता है। दूसरे बोर्ड में गणित और विज्ञान जैसे विषयों पर ज़्यादा ध्यान केंद्रित होते हैं, जबकि ICSE में भाषाओं, कला और दूसरे विषयों पर भी ध्यान दिया जाता है। आप देखेंगे कि कौशल विकास और उनकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट को देखते हुए और इन सारे प्रोग्राम्स को देखते हुए ज़्यादातर ICSE बोर्ड में काम किया जाता है। प्रैक्टिकल वर्क ज़्यादा होता है ICSE बोर्ड में और बोर्ड की अपेक्षा। CBSE में आप देखेंगे उसमें थ्योरेटिकल पोर्शन आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं ICSE बोर्ड की अपेक्षा। उम्मीद है आज के जो आपको पॉइंट दिया गया था CBSE board, ICSE board, NCERT, state board, ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। देखिए आप के आने वाले टाइम में अगर आप कोई अपना माध्यम बदलना चाहते हैं, आप टेंथ स्टैंडर्ड के हो, ट्वेल्थ के हो, बाद में अगर आप अपना चेंज करना चाहें तो इसका उद्देश्य यही था कि आपको आगे चल के अगर गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अगर आपको तैयारियां करनी है या आपको जो है यूरोपीय कंट्री में जाकर कुछ करना है तो क्या माध्यम होना चाहिए, कहाँ पर किस चीज़ की बेनिफिट है, इस वीडियो के बाद आपको समझ में आ गई होगी चीज़ें। अगर हम बात करें किसी बोर्ड की, चाहे आपका जो है ICSE बोर्ड या फिर आपका CBSE बोर्ड होता है, यूपी बोर्ड हो, तीनों बोर्ड हो, कोई भी हो, आप यूपी बोर्ड के हो, इस यूपी बोर्ड से अलग अलग स्टेट में जाके अगर पढ़ाई करते हो तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। एक बात और, अगर किसी को ये डाउट है कि अगर आप मान लीजिए आज यूपी में रहने वाले हैं, आप जाके एमपी बोर्ड से पढ़ना चाहें तो नहीं पढ़ सकते, ऐसा नहीं है। आप वहाँ के भी जाकर अदर स्टेट में वहाँ की बोर्ड से भी पढ़ाई कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता कि जिस स्टेट का जो रहने वाला होता है तो वो वहीं से पढ़ाई करता है। तो स्टेट गवर्नमेंट जो होते हैं वो वहाँ के रेगुलेशन के अकॉर्डिंग काम करते हैं। तो आप जहाँ के स्टेट में जाकर पढ़ाई करेंगे, वहाँ के सिलेबस को आपको फॉलो करना पड़ेगा। और सेंट्रल जो CBSE है, वो मैंने आपको बताया कि हर जगह पे जो है उसका सिलेबस समान होता है, एक जैसा ही होता है। और यही चीज़ें होती हैं जो है ICSE बोर्ड के अकॉर्डिंग भी सारी चीज़ें होती हैं, आपको समझ में आ गई होंगी। देखिए मीडियम आपका चाहे जो भी होता है, अगर आप फोकस्ड होकर पढ़ाई करते हैं तो सारी चीज़ें आपकी अच्छी होती हैं। जो भी आपको बुक्स प्रोवाइड हो रही है अथेंटिक बुक से पढ़िए, ताकि आने वाले टाइम में अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे, या तो आगे चल के अगर आपको एजुकेशन के क्षेत्र में ही आगे जाना है तो आपको बाद में चीज़ें अभी बैक की ना पढ़नी पड़े। तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई N C R T based book है, आप उसे भी फॉलो कर सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ इतनी ही चीज़ें आपको देनी थी। नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।